वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने The Witcher Season 2 के पहले तीन एपिसोड नहीं देखे हैं तो ऊपर आपको आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देखने को मिल जाएगा। The Witcher Season 2 Episode 4। Episode 4 की स्टार्टिंग में हमें सीरी और गेराल्ट को दिखाया जाता है, जहां पे गेराल्ट सीरी की ट्रेनिंग करवा रहा होता है ताकि सीरी आने वाली मुसीबतों का डट के सामना कर सके। और तभी हमें ट्रिस को दिखाया जाता है जो कि वहां पहले से मौजूद सीरी से मिलती है और इतने पे ही वहां गेराल्ट भी आ जाता है, जिसके बाद से तीनों एक साथ विचर्स डेन जाते हैं। ट्रिस को वहां देख सारे विचर्स खुश हो जाते हैं। सीन चेंज होता है और हमें साहिर और येनिफर को दिखाया जाता है जो कि लोगों से छुप छुपा कर रह रहे होते हैं। और तभी येनिफर साहिर को यह बताती है कि आजकल सिंट्रा को लीड करने वाली कोई और नहीं बल्कि फ्रिंजिला है। और तभी पूरे शहर में साहिर और येनिफर के पोस्टर्स बांटे जा रहे होते हैं, जहां पे उन्हें ऐसा वांटेड बताया जाता है। सीन चेंज होता है और हमें गेराल्ट, सीरी और ट्रिस को दिखाया जाता है जो कि आपस में बातें कर रहे होते हैं। इतने पे गेराल्ट सीरी से यह बोलता है कि उसने ट्रिस को यहाँ सिर्फ इसलिए बुलाया है ताकि वो तुम्हें अच्छे से ट्रेन कर सके। अगले सीन में हमें येनिफर और साहिर को दिखाया जाता है जो कि शहर से बाहर निकलने के लिए नाले का रास्ता पकड़ लेते हैं, जिससे कि वह लोगों की नज़र में नहीं आएंगे। और इतने में ही उन्हें नाले के अंदर दो और लोग मिलते हैं जो कि एल्फ्स होते हैं और वहाँ की सैनिकों से अपनी प्राण की रक्षा करने के लिए वो लोग नाले में छुपे होते हैं। वहाँ पे एक आदमी येनिफर को यह बताता है कि आज रात वो लोग इस शहर को छोड़कर सिंट्रा चले जाएंगे, क्योंकि हर रात यहाँ से एक शिप कुछ एल्फ्स को लेकर सिंट्रा के लिए निकलती है। सीन चेंज होता है और हमें ट्रिस और गेराल्ट को दिखाया जाता है जो कि उट्स में मारे गए मॉन्स्टर्स के बारे में बात कर रहे होते हैं, जहाँ पे ट्रिस उस मॉन्स्टर पे एक टेस्ट रन करती है और गेराल्ट से यह बोलती है कि अगर इस मॉन्स्टर को बनाने में किसी मेज का हाथ होगा तो कल ये ट्यूब ग्लो करेगा। अगले सीन में हमें वापस से येनिफर को दिखाया जाता है जो कि आपस में बातें कर रहे होते हैं कि इतने में ही वहां पे एक बड़ा सा ऑक्टोपस आ जाता है और अपने साथ एक एल्फ को लेता जाता है। इस घटने को देख करके येनिफर नाले से बाहर आ जाती है। येनिफर को आता देख उसके पीछे पीछे साहिर भी आ जाता है और तभी उन्हें कुछ और एल्फ्स दिखते हैं जो कि सोल्जर से बच बचाकर एक बड़े से कमरे की ओर जा रहे होते हैं, जिस पर साहिर और येनिफर भी उनके पीछे पीछे जाते हैं। और वहां येनिफर को यह पता लगता है कि जो उसे यहाँ से आज रात बाहर निकलने वाला है वो कोई और नहीं बल्कि सैंड पाइपर है। बता दें सैंड पाइपर का रियल नाम जसकीर होता है जो कि पेशे से एक सिंगर होता है और पिछले सीजन में येनिफर ने अपनी स्पेल की मदद से जसकीर की जान बचाई होती है और जसकीर गेराल्ट का एक अच्छा दोस्त भी होता है। इस वजह से वहां सैंड पाइपर का नाम सुन करके येनिफर खुश हो जाती है। सीन शिफ्ट होता है और हमें डिकेस्ट्रा को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी परेशान होता है क्योंकि उसे सिंट्रा में चल रहे सारे मैटर्स की जानकारी चाहिए होती है और वो उस काम को करने के लिए ऐसे आदमी की तलाश में होता है जिसके बारे में वहाँ के लोगों को शक भी न हो। और तभी उसके दिमाग में दारा का नाम आता है। दारा एक एल्फ होता है सीन चेंज होता है और हमें ट्रिस, गेराल्ट और सीरी को दिखाया जाता है, जहां पे ट्रिस पिछली रात किए हुए टेस्ट का रिजल्ट देखती है, बट टेस्ट निगेटिव आता है क्योंकि वो ट्यूब ग्लो नहीं कर रहा होता। पर तभी ट्रिस को कुछ स्ट्रेंज दिखता है, स्टेलासाइट, और ये स्टेलासाइट इवन एस्कल के लेसी बनने के बाद भी मिली होती है। और तब उन्हें यह पता लगता है कि ये सारे मॉन्स्टर्स अलग नहीं बल्कि एक ही जगह से आ रहे हैं। जिस पर सीरी ये बताती कि जिस दिन निल्फगार्ड ने सिंट्रा पे हमला करा होता है उस दिन उसे शहर के बाहर एक मोनोलिथ टॉपल देखा होता है जो कि उसे डॉटर ऑफ कैओस बोल रहा होता है। ये सुनकर सीरी डर जाती है और अपनी सेफ्टी के लिए वो चिल्ला देती है, जिस पर वो मोनोलिथ टूट जाता है। ये सुनकर ट्रिस गेराल्ट से बोलती है कि ये नामुमकिन है, जिस पर गेराल्ट ट्रिस से बोलता है कि वो खुद एक बार उस प्लेस पे जाकर देखेगा कि आखिर माजरा क्या है। सीन चेंज होता है और हमें येनेफर को दिखाया जाता है जो कि जसकीर से मिलने आई होती है। येनेफर को वहां देख जसकीर बहुत खुश होता है और इतने पे ही वहां साहिर भी आ जाता है, जिस पर जसकीर उन दोनों को शावर लेने को बोलता है क्योंकि वो दोनों बहुत बुरा स्मेल कर रहे होते हैं। अगले सीन में हमें ट्रिस को दिखाया जाता है, जहां ट्रिस गेराल्ट के लिए एक पोर्टल ओपन करती है ताकि गेराल्ट को अपने सवालों का जवाब मिल जाए। इसलिए वो पोर्टल कहीं और नहीं बल्कि एक मेज के वहां ओपन होता है जो कि एक मोनोलिथ एक्सपर्ट होता है और उस मेज का नाम स्ट्रेड होता है। और फिर पोर्टल की मदद से गेराल्ट स्ट्रेड के वहां पहुंच जाता है। अगले सीन में हमें येनेफर और जसकीर को दिखाया जाता है, जहां पे जसकीर येनेफर और बाकी के लोगों को शिप में लाने में सफल हो जाता है। और यहीं पे हमें डारा को भी दिखाया जाता है जो कि डिकिस्ट्रा का स्पाई बनकर सिंट्रा जा रहा होता है। सीन चेंज होता है और हमें वेसमीर को दिखाया जाता है जो कि जंगलों में एक विशेष तरह के पौधे को उगता देखता है, जिस पर वह उस पौधे को तोड़कर सीधा ट्रिस के पास आता है और ट्रिस से बोलता है कि क्या वो जो सोच रहा है वो सच है। और यहाँ पे हमें उस पौधे की खासियत का पता लगता है। इस पौधे का नाम फेन वीड होता है जो कि सिर्फ वहीं पनपता है जहाँ पे एल्डर ब्लड गिरा होता है और ये पौधा हर उस जगह पनपा हुआ होता है जहाँ जहाँ पे सीरी ने ट्रेनिंग करी होती है। इसका मतलब ये है कि सीरी की रगों में एल्डर ब्लड दौड़ रहा है और इसी एल्डर ब्लड की मदद से विचर बनाए जाते हैं। और अब वेसमीर के अंदर भी आशा की एक नई किरण दौड़ पड़ती है, जहां वह यह चाहते हैं कि ट्रिस सीरी की एल्डर ब्लड की मदद से वो और विचर बनाए। सीन शिफ्ट होता है और हमें जसकीर को दिखाया जाता है, जहां शिप में सबके पहुंच जाने के बाद जसकीर येनेफर को गुड बाय बोलकर शिप से बाहर चला जाता है। और इतने में ही येनेफर को जसकीर की दर्द भरी आवाज़ सुनाई देती है, जिस पर येनेफर शिप के ऊपर आकर देखने की कोशिश करती है कि आखिर जसकीर को हुआ क्या है। और तभी उसे एक कोने में उसकी टूटी हुई वायलिन दिखती है और ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूंगा। और आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक और नई धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।